हेलो फ्रेंड्स, लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने सीखा था कि किसी भी गिवन figure में जो गवर्नमेंट एग्जाम्स में SSC वगैरह में पूछा जाता है उसमें कैसे ट्रायंगल्स को कैसे count करते हैं। आज हम लोग सीखेंगे कि उन्हीं फिगर्स में कई बार स्क्वायर्स और रेक्टेंगल्स का भी क्वेश्चन आ जाता है जो कि कई बार बहुत ही डिफिकल्ट हो जाता है सॉल्व करने के लिए। तो इनको भी हम लोग आज सीखेंगे कि किस तरह से स्क्वायर्स एंड रेक्टेंगल्स को किसी भी figure में count किया जाता है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लोग इसमें बात करेंगे स्क्वायर टाइप की, यानी कि कोई भी figure जो एक स्क्वायर टाइप का हो, जैसे कि ये क्या है n इंटू एन टाइप का कोई अगर figure हो तो उसमें कैसे स्क्वायर्स को count करते हैं पहले हम लोग वो सीखेंगे। तो सबसे पहले स्क्वायर्स को count करना सीखेंगे और उसको भी कैसे फिगर्स में जो कि स्क्वायर टाइप के हों, यानी कि देखिए ये एक मैट्रिक्स है टू इंटू टू की जिसमें दो रो और दो कॉलम्स हैं। ठीक है, सिमिलरली ये एक मैट्रिक्स है कैसी थ्री इंटू थ्री की, और ये एक कैसी मैट्रिक्स है फोर इंटू फोर की। ठीक है, अब अगर इस तरह का क्वेश्चन आपके पेपर में आ जाए और आपसे पूछा गया हो कि कितने स्क्वायर्स हैं इस तरह के figure में, तो देखिए जब छोटा क्वेश्चन होगा तब तो आप इजीली count कर सकते हैं कि एक स्क्वायर है, दो स्क्वायर है, तीन है, चार है और एक बड़ा वाला स्क्वायर है, तो टोटल कितने हैं, पाँच स्क्वायर्स हैं। ठीक है, तो इजीली count हो गया, लेकिन क्योंकि छोटा क्वेश्चन था तो इजीली count हो गया। बट अगर इस क्वेश्चन में पूछा जाए या इवन इस क्वेश्चन में भी पूछा जाए तो काफ़ी डिफिकल्टी आ जाएगी इसी क्वेश्चन को सॉल्व करने में। तो मैं क्या करूंगा, इसमें इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने की एक ईजी सी ट्रिक होती है, उसको आप समझ लीजिए। देखिए ये नंबर्स की ये किसकी है, टू इंटू टू की एक मैट्रिक्स है। ठीक है, टू इंटू टू यानी two rows and two columns हैं। तो ये जितने की मैट्रिक्स हो उतने नंबर और उससे छोटे नंबर्स, जितने भी नेचुरल नंबर्स उससे छोटे हों उनके स्क्वायर्स को सम अप कर दीजिए। ठीक है, तो देखिए दो की मैट्रिक्स है तो मैं इसको क्या करूंगा, वन का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर। ठीक है, तो ये सम अप होके मेरे पास कितना आ जाएगा, वन का स्क्वायर वन एंड टू का स्क्वायर फोर, फोर एंड वन फाइव। ठीक है, तो इसमें आपको क्या पता चल गया कि देखिए सीधे से मेरा आंसर कितना आ गया, फाइव स्क्वायर्स इस figure में होंगे। सिमिलरली ये देखिए ये थ्री इंटू थ्री की मैट्रिक्स है, तो इसको भी मैं सेम वे में सॉल्व करूंगा, वन का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर। ठीक है, तो वन का स्क्वायर और टू का स्क्वायर फाइव और थ्री का स्क्वायर नाइन, तो नाइन एंड फाइव फोर्टीन। ठीक है, तो ये भी मेरा इसका आंसर आ जाएगा कि इसमें कितने स्क्वायर्स होंगे, फोर्टीन। ठीक है, सिमिलरली अगर इस क्वेश्चन में पूछा जाता कि फोर इंटू फोर की मैट्रिक्स है तो मैं कैसे सॉल्व करता, तो भी मैं सिमिलर वे में ही सॉल्व करता कि वन का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर। ठीक है, तो अब इसमें मैट्रिक्स में count करता तो थ्री का स्क्वायर तक मैं निकाल चुका हूँ फोर्टीन, तो उसके आगे मुझे क्या करना है, फोर का स्क्वायर यानी कि सिक्सटीन और इसमें ऐड कर दूं, तो सिक्सटीन इसमें ऐड करूंगा तो मेरा कितना आंसर आ जाएगा, थर्टी। ठीक है, तो ये तो बात हो गई कि अगर स्क्वायर टाइप की आपको मैट्रिक्स मिल जाती है और उसमें भी क्या पूछा गया हो कि नंबर ऑफ स्क्वायर्स कितने होंगे, तो वो मैं इस तरह से count कर लूंगा। अब बात आती है कि स्क्वायर टाइप की अगर मुझे मैट्रिक्स ना मिले और मुझे कैसे मिल जाए, एक रेक्टेंगुलर टाइप की मैट्रिक्स मिल जाए, या फिर इसको मैं क्या बोलूँ कि m इंटू एन टाइप की एक मैट्रिक्स मुझे मिल जाए। तो उस क्वेश्चन में, उस टाइप में मैं क्या इसको कैसे सॉल्व करूँगा? तो देखिए पहले तो आप देख लीजिए कि आपके पास कितनी रोज हैं, ठीक है, आपके पास रो कितनी है पहले उसको आप count कर लीजिए। तो देखिए जैसे इस figure में मैं count करूँ तो एक रो है, दो रो है और तीन रोज हैं, ठीक है। तो तीन तो मेरे पास रो हैं और कॉलम्स कितने हैं, एक कॉलम, दो है, तीन, चार और पाँच कॉलम है, ठीक है। तो ये मैट्रिक्स कुछ किस तरह से हो गई, थ्री इंटू फाइव टाइप की। ये कैसी मैट्रिक्स हो गई, थ्री इंटू फाइव टाइप की ये मैट्रिक्स हो गई, ठीक है। अब इस केस में मैं इसको कैसे सॉल्व करता हूँ, तो देखिए इसको सॉल्व करने के लिए मैं क्या करूँ, सिंपली जो नंबर ये मैंने लिखा थ्री इंटू फाइव, ठीक है, तो इसमें मैं क्या करता हूँ, थ्री इंटू फाइव को एक बार ऐसे ही count करूंगा, उसके बाद क्या करूंगा, दोनों नंबर्स में एक और एक कम कर दूं। ये जो मैट्रिक्स बनी एम इंटू एन की, इसमें ये क्या है, थ्री इंटू फाइव है, तो एक नंबर थ्री में घटाऊंगा तो थ्री में एक कम होगा तो कितना टू, और फाइव में भी एक कम करूंगा तो ये कितना हो जाएगा फोर, ठीक है। और तब तक करता जाऊंगा जब तक मेरा आंसर जीरो ना आने लग जाए, ठीक है। तो टू इंटू फोर हो गया। अब ऐड किसको करूंगा, वन इंटू थ्री को, ठीक है। देखिए अब एक में और एक और कम करूंगा तो ये कितना हो जाएगा जीरो, और तीन में कम करूंगा तो दो, तो अब मेरा आंसर कितना आने लग जाएगा जीरो, ठीक है। तो इसके आगे मुझे नहीं जाना है, यहाँ तक मैं count कर लूंगा और इन तीनों नंबर्स को मैं क्या कर दूं, ऐड कर दूं। तो ये कितना हो गया, पाँच तिया पंद्रह, चार दूनी आठ और तीन एक कम तीन, ठीक है। तो देखिए इसका वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये आठ और तीन ग्यारह और पंद्रह कितना हो जाएगा, ग्यारह और पंद्रह आपका कितना आ जाएगा छत्तीस, ठीक है। तो इसका आंसर मेरा कितना आ जाएगा, सॉरी यहाँ पे छब्बीस हो जाएगा, ठीक है। तो आठ तीन ग्यारह और पंद्रह छब्बीस आपका ये आंसर आ जाएगा कि यहाँ पे कितनी मैट्रिक्स होंगी, छब्बीस, ठीक है। अब सिमिलरली अगर इस क्वेश्चन में पूछा गया हो तो देखिए इसमें भी मैं पहले क्या करूंगा, count कर लेता हूँ। तो ये कितना हो गया, एक दो तीन और चार, चार रोज मुझे मिल गई और कॉलम्स कितनी मिल गई यहाँ पे, एक दो तीन चार पाँच और छः, ठीक है। तो छह कॉलम्स मिल गई। तो अब इस क्वेश्चन में मैं कैसे करूंगा, सिमिलर वे में इसको भी मैं सॉल्व करता जाऊंगा। इसमें क्या होगा, फोर इंटू सिक्स प्लस एक एक नंबर्स दोनों में कम करते जाइए, three into five plus two into four plus one into three, ठीक है। अब देखिए अब इसके आगे जाऊंगा तो जीरो हो जाएगा, तो इतने ही नंबर्स को मैं count कर लेता हूँ। तो ये कितना हो गया, छः चौको चौबीस, पाँच तिया पंद्रह, चार दूनी आठ और तीन ग्यारह, ठीक है। तो अब इसको देखिए ये कितना आ जाएगा, आठ तीन ग्यारह और पंद्रह कितना हो जाएगा छब्बीस, और छब्बीस और चौबीस कितना आ जाएगा आपका पचास, ठीक है। तो आपका सीधे से आंसर कितना आ जाएगा इसका, फिफ्टी इसमें स्क्वायर्स होंगे। इस figure को अगर मैं count करने जाऊंगा तो इसमें मेरे कितने स्क्वायर्स मिलेंगे, फिफ्टी स्क्वायर्स इसमें मिल जाएंगे। अब देखिए इन्हीं दोनों टाइप से जो मैंने अभी हम लोगों ने आपने पढ़े हैं उन्हीं से कैसे थोड़ा सा डिफरेंट वे में भी क्वेश्चन कैसे पूछ लेता है उसको चलिए समझते हैं। तो देखिए इसमें क्वेश्चन कैसे पूछता है कि इसमें स्क्वायर्स के अंदर स्क्वायर्स के अंदर स्क्वायर्स बना देता है, ठीक है, और तब आपसे क्वेश्चन पूछता है। तो देखिए आपको कंफ्यूज इसमें बिल्कुल भी नहीं होना है। आपको ये पता है कि जब मैंने आपको पढ़ाया है कि एक स्क्वायर होता है, ठीक है, और उसमें कैसा हो, ये स्क्वायर हो और इसमें ये कट हो, ठीक है। तो इसमें मैंने आपको कैसे बताया था कि ये कितने की मैट्रिक्स है, टू इंटू टू की, तो इसमें कितने होते हैं, मैंने बताया था कि वन का स्क्वायर करो प्लस टू का स्क्वायर, तो ये कितना आ जाता है फाइव। तो इसमें फाइव मुझे पता है कि स्क्वायर होंगे। तो देखिए ये भी एक टू इंटू टू की मैट्रिक्स है, ये भी एक टू इंटू टू की मैट्रिक्स है, और ये भी कितने की है, टू इंटू टू की एक मैट्रिक्स है। तो तीन टू इंटू टू की मैट्रिक्स मुझे सिर्फ ऐड करनी है, ठीक है। तो हर एक में कितने होंगे, पाँच होंगे, तो तीन बार बस मुझे क्या करना है, पाँच को ऐड कर देना है, ठीक है। तो इसका मेरा सीधे से ये कितना आ जाएगा कि five plus five plus five, यानी कि मेरा कितना आंसर आ जाएगा, फिफ्टीन इसमें स्क्वायर्स होंगे। इसमें और बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, आपका सीधे से आंसर फिफ्टीन आ जाता है। देखने में थोड़ा सा अजीब लग रहा है, या फिर इसमें क्या होता है कि तीन यहाँ पर मैंने स्क्वायर्स के अंदर स्क्वायर्स बनाए, या इसमें क्या हो सकता था और बहुत ज़्यादा बार स्क्वायर्स बना देता तो भी आपको कंफ्यूज नहीं होना, आपका सीधे से आंसर कितना आ जाता, फाइव टाइम्स जितने बार उसके अंदर स्क्वायर्स बनाया गया हो उतने मेरा आंसर आ जाता। अब देखिए इस figure को देखिए तो ये भी काफ़ी कंफ्यूजिंग figure है, लेकिन कुछ भी नहीं है। जब स्क्वायर्स count करने के लिए बोले तो आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। पहले आप देखिए मैट्रिक्स जो सबसे बड़ी है वो कितने की है, तो देखिए वन टू थ्री एंड फोर, तो यहाँ पे फोर है, और ये भी देखिए वन टू थ्री फोर, तो जो सबसे बड़ी मैट्रिक्स है वो कैसी है, फोर इंटू फोर की है। तो पहले तो फोर इंटू फोर में मैं count कर लूँ तो ये कितने आ जाएंगे, वन टू का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर और फोर का स्क्वायर। तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, सोलह और नौ पच्चीस, चार उनतीस और एक तीस, तो तीस तो बड़े वाले स्क्वायर हो जाएंगे। अब देखिए इसमें ये फिर से ये टू इंटू टू की मैट्रिक्स है, तो टू इंटू टू की मैट्रिक्स में मैंने अभी निकाला कितने होते हैं, फाइव स्क्वायर्स होते हैं। तो फाइव स्क्वायर्स और ऐसी कितनी मैट्रिक्स हैं, चार मैट्रिक्स हैं, तो चार मैट्रिक्स में कितने, पांच स्क्वायर मुझे मिलेंगे। तो ये टोटल मुझे कितना हो जाएगा, तीस प्लस पाँच को बीस, यानी कि टोटल स्क्वायर्स मुझे कितने मिलेंगे, फिफ्टी स्क्वायर्स मुझे टोटल इस तरह के फिगर्स में भी मैं इजीली count कर लूंगा, ठीक है। तो ये बात हो गई कि स्क्वायर्स count करने के लिए कैसे हम लोग सॉल्व करते हैं किसी भी क्वेश्चन को। अब अगर क्वेश्चन में पूछा जाए कि आपसे कि रेक्टेंगल्स count करने हो तो उसको भी चलिए समझ लेते हैं। तो देखिए अब इसमें भी पहले हम लोग बात करेंगे कि n इंटू एन यानी कि स्क्वायर टाइप्स की मैट्रिक्स अगर मुझे मिलती है क्वेश्चन में तो उसमें रेक्टेंगल्स को हम लोग कैसे count करते हैं, ठीक है। तो इसमें भी आपका थोड़ा सा प्रोसेस लगभग आपका सेम ही चलेगा, बस थोड़ा सा डिफरेंस आएगा। जब मैं स्क्वायर करने के लिए जब मैंने आपको बताया था तो उसमें मैं क्या करता था कि पहले मैं देखता था कि मैट्रिक्स कितने की है, तो टू इंटू टू की है, ये थ्री इंटू थ्री की है और ये कैसी है, फोर इंटू फोर की। तो जब टू इंटू टू की मैट्रिक्स को मैं देखूंगा तो उसमें मैं क्या करता था, पहले स्क्वायर करता था वन का और टू का। अब क्योंकि मुझे स्क्वायर नहीं चाहिए, अब मुझे क्या चाहिए, रेक्टेंगल्स चाहिए। अब मैं क्या count करना सीख रहा हूँ, रेक्टेंगल्स। तो इसमें मैं क्या करूंगा, बस स्क्वायर्स के जगह क्या करूंगा, क्यूब कर दूंगा, ठीक है। तो इसका आंसर देखिए मेरा कितना आ जाएगा सीधे से, वन का क्यूब वन एंड टू का क्यूब एट, तो एट एंड वन नाइन, ठीक है। तो ये मेरा आंसर सीधे से नाइन आ जाएगा। इस क्वेश्चन में देखिए थ्री इंटू थ्री का है तो इसमें भी वही करिए, वन का क्यूब प्लस थ्री का क्यूब प्लस टू का cube, sorry one two and three का क्यूब, ठीक है। तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, वन, थ्री का क्यूब कितना होता है एट्टी वन एंड टू का क्यूब कितना हो जाएगा एट, ठीक है। तो इस तरह से मैं इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर लूंगा। एट एंड वन नाइन, तो ये कितना आ जाएगा टोटल नाइन्टी। अब चाहे तो इसको भी आप सॉल्व कर सकते हैं।
ये चार का क्यूब कितना होता है? 256 प्लस यहाँ तक मैंने count किया हुआ है तो इसका आंसर मेरा कितना आ जाएगा? प्लस नाइन्टी मैं पुराना वाला ऐड कर दे रहा हूँ तो ये सीधे से कितना हो जाएगा? 346, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाएँगे जब कि स्क्वायर टाइप की मैट्रिक्स दी हो और आपसे क्या पूछा गया हो, रेक्टेंगल्स पूछा गया हो। अब स्क्वायर टाइप की मैट्रिक्स ना हो अगर, तब क्वेश्चन पूछा जाए कि रेक्टेंगल्स कितने होंगे, तो हम लोग कैसे count करेंगे, तो चलिए उसको भी समझ लेते हैं। तो देखिए ये पहले तो इसमें फिर से मैं वही प्रोसेस अपनाऊँगा कि पहले तो आप रो एंड कॉलम को count कर लीजिए। तो देखिए थ्री रोज मिल गई मुझे और कॉलम्स कितनी है, one two three four and five. तो थ्री इंटू फाइव ये मैट्रिक्स का टाइप मैंने निकाल लिया। अब इसमें पूछा गया है कि कितने इस रेक्टेंगल्स होंगे इस figure में। तो देखिए इसके लिए एक कॉन्सेप्ट क्या होता है कि जैसे ये रो है एंड ये कॉलम है, तो जितनी रोज हैं थ्री, उससे जस्ट उसके जो अबव नंबर होगा थ्री, यानी कि इससे बड़ा नंबर होगा फोर, ठीक है। और इसको मल्टीप्लाई करना है आपको जितने कॉलम्स है फाइव, और उससे जस्ट बड़ा नंबर कौन सा होगा सिक्स, ठीक है। तो थ्री और उससे एक बड़ा नंबर फोर, और उसके बाद कॉलम कितने फाइव, और उससे बड़ा नंबर क्या है सिक्स, ठीक है। इन चारों नंबर्स को आपस में मल्टीप्लाई करना है और इस पूरे नंबर को आपको डिवाइड किससे करना है, फोर से, ठीक है। तो इजी सा प्रोसेस, इसमें कुछ भी करना नहीं है, बस आपको क्या याद रखना है कि जितनी रो हो उससे जस्ट बड़ा नंबर मल्टीप्लाइड विद जितने कॉलम हो और उससे बड़ा नंबर, और पूरे को आप किससे डिवाइड कर दीजिए फोर से। तो देखिए फोर से फोर कट गया, यहाँ पे कितना आ गया छह पंचे तीस और तीन तिरका नौ, तो ये कितना आ गया टोटल नाइन्टी जो है इसमें आपको क्या मिल जाएँगी, नाइन्टी रेक्टेंगल्स इसमें आपको इस figure में मिल जाएँगे, ठीक है। अब सिमिलरली इस क्वेश्चन को देख लीजिए, तो इसमें क्या है वन टू थ्री फोर, तो फोर इसमें रोज हैं, तो फोर इंटू फाइव और कॉलम्स देखिए कितने हैं one two three four five and six, ठीक है। तो सिक्स कॉलम्स हैं, तो सिक्स इंटू सेवन और इसको डिवाइड किससे करना है फोर से। तो देखिए फोर से फोर कट गया, अब इसको आप count कर लीजिए तो ये कितना है पाँच और दो दस हो जाएगा, सात त्रिक इक्कीस, तो दो सौ दस जो है टोटल इस figure में रेक्टेंगल्स होंगे, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग फ्रेंड्स स्क्वायर्स और रेक्टेंगल्स को इजीली count कर लेते हैं। तो ये दो टॉपिक्स जो हैं वो काफ़ी पूछे जाते हैं S B I bank PO और अदर bank के एग्जाम्स में, या फिर मैं कहूँ SSC के एग्जाम्स में भी अक्सर ही इस तरह के क्वेश्चंस मिल जाते हैं। तो इसके बाद आप और कौन से चैप्टर्स को कंप्लीट करना चाहते हैं वो मुझे आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए फ्रेंड्स।